तो हम चैलेंज नंबर वन का सॉल्यूशन लर्न करेंगे कि कैसे इसको हम निकाल सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ध्यान से देखिएगा। इसमें कुछ भी डायमेंशन नहीं दिया हुआ सिवाय दिस टू डायमेंशन के जो एक रेक्टेंगल हमने खींचा है। इसको ध्यान से देखिए कि अगर मैं ये जो हमारा पॉइंट ओ है, this is the centre of this bigger circle जो हमारा एक क्वार्टर सर्किल दिया हुआ है, और जो पॉइंट ए है ये common to both circle है, स्मॉलर सर्किल और बिगर सर्किल दोनों के कॉमन पॉइंट्स हैं ए। तो अगर हम यहाँ से एक टेंजेंट खींचेंगे तो डेफिनेटली ये इन दोनों के सेंटर से पास करेगा। तो सपोज अगर मैंने एक लाइन खींचा जो दोनों सर्किल के सेंटर से पास करता हुआ इस पॉइंट ए से क्रॉस कर रहा है, तो इसका मतलब ये एक 90 डिग्री होगा, this is again 90 degree. And यहीं पे इसका ट्रिक छुपा हुआ है कि अब हमें बेसिकली इसका सर्किल का एरिया निकालने के लिए, सपोज ये एक सेंटर है, तो यहाँ से अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा this side and this side, तो दोनों साइड अगर मैं स्मॉलर सर्किल के रेडियस को सपोज मैं आर मानता हूँ तो this both will be R, ठीक है। ये एक रेक्टेंगल है जिसका एक साइड यहाँ फाइव है, तो this will also be five, ठीक है, एंड दिस इज ट्वेल्व, तो this side will also be the twelve, right. अब मैं इस स्मॉल सर्किल पे सपोज इसका सेंटर में ओ डैश मार्क करता हूँ, तो अब हमें यहाँ फोकस करना है O, O dash and C. This is again right angle triangle because ये अगेन ये टेंजेंट है। तो अगर आप देखेंगे अगर ओ से लेकर के ए, अगर आप यहाँ लिखते हैं O A is nothing but the radius of this bigger circle, तो आप इस रेक्टेंगल में आप इस पॉइंट को मार्क कर दीजिए। आप देख सकते हैं this is nothing, this is the capital R, मतलब radius of this bigger circle. और ये एक पाइथागोरस थ्योरम से हम सभी जानते हैं कि अगर एक फाइव है एक ट्वेल्व है तो दिस विल बी थर्टीन। तो आपको radius of the bigger circle आपने फाइंड आउट कर लिया, this is thirteen, right, this is thirteen. अब हम ओ और ए की बात करेंगे तो O A is the radius of this bigger circle, तो इसका मतलब ये कंप्लीट डिस्टेंस इज थर्टीन, और उसमें से अगर मैं इस स्मॉल आर को माइनस कर दूं तो this will be distance of O O dash. तो O O dash is equal to thirteen minus small R, right. और ओ सी की अगर मैं बात करूं, this will be five plus again this is R, तो again this will be again R, ये छोटा सर, छोटा सर्किल का रेडियस है, तो इसका मतलब हो गया O C is equal to five plus R. And the third side is O C. O C is nothing but the radius of the small circle. O O C, O dash C, sorry, O dash C is equal to R. और ये अगेन एक पाइथागोरस थ्योरम्स में अगर आप देखेंगे, हमने इस सर्किल को यहाँ ड्रॉ कर लिया, this is R, this is 5 plus R and this is 30 minus R. अब आपको एक ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाना है और आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है and the area of the smaller circle will be pi r square, simple. तो इस, इसके बाद सिर्फ एक कैलकुलेशन है और इसमें कुछ भी नहीं है, आप आराम से कर सकते हैं। आप इसको सॉल्व कीजिए एंड इसका अगेन अब सॉल्यूशन निकाल के बताइए हमें कमेंट बॉक्स में, क्योंकि इसके बाद इस प्रॉब्लम में कुछ भी ट्रिक्स नहीं बता, बचा हुआ है, ओनली इट्स ए कैलकुलेशन। तो इसी तरह के और भी, अ, ट्रिकी प्रॉब्लम्स के लिए जुड़िए हमारे साथ एट Edupedia Train Your Brain पे। Thank you.